अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Subscribe कर दे और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए। चलिए फ्रेंड्स, हमारी आज की रेसिपी है mutton ka sukka और home made rumali roti। ये बनाने के लिए यहाँ पे मैंने मटन लिया हुआ है, छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे मिर्ची, नमक, अदरक और लहसुन का पेस्ट, हल्दी अपने हिसाब से डालें। ये डालने के बाद हम डालेंगे दरदरा कूटा हुआ गरम मसाला और मटन मसाला, हरा धनिया और कड़ी पत्ता। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। देखिए इस तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच रेड चिल्ली सॉस, एक चम्मच सोया सॉस। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह मिक्स करने के बाद एक नींबू का रस डालेंगे, फिर से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम आधे घंटे के लिए रख देंगे साइड में ढककर। देखिए हमारा आधा घंटा हो चुका है। चलिए अब इसे बनाएंगे। बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पैन रख दिया है, उसमें तेल डाल दिया है अपने हिसाब से और इसमें एक बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। इसे लाल होने तक हमें फ्राई करना है। देखिए हमारी प्याज अच्छे से लाल हो चुकी है। अब इसमें मटन डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए अब 10 मिनट के लिए इसे ढककर रखेंगे। देखिए हमारे 10 मिनट हो गए, इस तरह से मटन पका है। इसमें अब थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, फिर से फिर से मिक्स कर लेंगे। अब इसे फिर से 5 मिनट के लिए रखेंगे ढककर। देखिए हमारे 5 मिनट हो गए हैं। जो हमारा mutton ka sukka है वो बन चुका है। अब इसे साइड में रख देंगे। अब रोटी बनाएंगे। रोटी बनाने के लिए मैंने हाफ के जी सुपर आटा लिया हुआ है। नमक अपने स्वाद अनुसार डालें, cooking ऑयल। अब डालेंगे मिल्क, दूध। अच्छे से मिक्स करना है और पानी के साथ हमें इसे गूंद लेना है। अभी पानी नहीं डालना है, हमें बाद में डालना है। इस तरह से मैंने गूंद लिया है आटे को, एकदम सॉफ्ट गूंदना है हमें आटे को, तभी हमारी रोटी अच्छे से बनेगी। अब इसे हम एक एक करके पेड़े बना लेंगे। इस तरह से मैंने पेड़ा बना लिया है। अब इसे हम रोटी की तरह बेल लेंगे। देखिए इस तरह से बेल लिया है। हमें ज़्यादा पतली बेलना है, मोटी नहीं बेलना है रोटी को, जितनी पतली हो उतना अच्छा। देखिए इस तरह से मैंने बेले हैं। देखिए अब इसे सेक लेंगे। अब मैं तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, अगर आप चाहे तो घी का इस्तेमाल कर सकते हैं सेकने के लिए। अच्छी तरह हमें सेकना है इसे, ताकि ये कच्ची ना रह जाए। अच्छे से पलटी करके सेक लेंगे। ज़्यादा कड़क नहीं करना है हमें, सेकते समय ध्यान रखना है कि वो कड़क ना हो जाए हमारी रोटी। देखिए इस तरह से दूसरी भी ऐसे ही सेक लेंगे हम।
देखिए अभी इसे पलटी कर लेंगे। अच्छे से देखिए किस तरह से बनी है। देखिए हमारी ये भी रोटी बन चुकी है, इसे भी निकाल लेंगे। देखिए हमारी home made rumali roti बनकर तैयार है, बहुत ही अच्छी बनी है। देखिए हमारा सुक्का भी तैयार है। देखिए किस तरह से बनी है हमारी रोटी, एकदम नरम और मुलायम बनी है। हमारी रोटी एकदम कड़क नहीं रहनी चाहिए, नरम रहनी चाहिए इस तरह से। आप भी इस तरह से बना के खाएं और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दें। Bye bye.